Hello everyone, welcome back to our class. आज हमारी क्लास है hindi की और hindi की क्लास में आज हम पढ़ेंगे संधि। संधि मतलब सामान्यतः अगर हम संधि बोलें तो संधि होता क्या है? संधि का मतलब होता है जोड़ना, जोड़ना यानी कि मेल। अब या तो ये मेल हो सकता है स्वरों के बीच, वॉवल्स जो होते हैं, और या तो ये हो सकता है व्यंजनों के बीच, कॉन्सोनेंट्स जो होते हैं। तो आपके जो आपको मेनली फोकस करना है वो करना है स्वर संधि में, इसी से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बाकी व्यंजन संधि या विसर्ग संधि से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देखेंगे संधि। तो संधि संस्कृत भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है मेल, अर्थात दो वर्णों के मेल को संधि या फिर संधि कहते हैं। जो दो वर्ण मिलते हैं वर्ण में, या तो वो स्वर हो सकते हैं या फिर वो व्यंजन हो सकते हैं। तो ये होता है आपका संधि। अब फिर से यहाँ पे संधि की परिभाषा है कि दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार, विकार का मतलब होता है चेंजेस, परिवर्तन को हम संधि कहते हैं। आपको के पास डेफिनेशन नहीं आनी है, डेफिनेशन से आपको कोई मतलब नहीं है। आप पे जो क्वेश्चन बनेगा वो मैं आपको बताऊंगी कि किस टाइप का बनेगा। या तो सिंपली आपके पास आ जाएगा कि इस निम्न का संधि विच्छेद क्या होगा या निम्न से क्या बनेगा, और मेनली जो पूछा जाता है कि निम्न में कौन सी संधि है, तो आपको वही ध्यान रखना है कौन सी संधि वाला, वो मैं आपको आगे बताती हूँ। अब संधि तो हो गया, संधि का मतलब होता है मेल, जब हम मिलाते हैं। संधि विच्छेद ठीक इसका उल्टा होता है, यानी कि जब हम दोनों को अलग अलग तोड़ देते हैं। यहाँ पे देखिए कि संधि के नियमों द्वारा मिले वर्णों को उनकी पहली स्थिति में पहुंचा दिया जाना, यानी कि वर्णों को अलग अलग कर देना संधि विच्छेद कहलाता है। अब देखिए विद्यार्थी यहाँ पे देख रहे हो आप, तो यहाँ पे जो ध्या है इसमें आ हो रहा है, मतलब जो लास्ट है इसका आ है। तो इसका अभी जो हम जैसे स्वर संधि देखेंगे तो उसमें हम जब हम संधि विच्छेद करते हैं तो हमको स्वरों का नॉलेज होना ज़रूरी है उसमें। अब जैसे हम विद्यार्थी देख रहे हैं तो विद्या धन अर्थी, यानी कि विद्या को अर्जन करने वाला जो है वो क्या है आपका विद्यार्थी है। गजानन है, गज मतलब हाथी, गज प्लस आनन, ये इसका संधि विच्छेद हो गया है। अब संधि के होते हैं भेद। संधि के भेद तीन होते हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। आज हम देखेंगे पूरी स्वर संधि, और स्वर संधि ही आपसे एग्जाम में पूछी जाती है तो आपको इसको अच्छे से करना है। अब देखिए स्वर संधि में क्या होता है कि स्वर संधि है तो ऑब्वियस है कि जो चेंजेस होंगे, जो विकार होगा वो किसके बीच होगा, स्वरों के बीच होता है। स्वर यानी कि वॉवल्स हो जाते हैं। तो इंग्लिश में तो 5 होते हैं, लेकिन hindi में आपके आ से लेकर जो आपके अंक आह तक जो होता है वो पूरा क्या होते हैं आपके स्वर होते हैं।
अब देखिए, स्वर के साथ स्वर का मेल होने पर स्वर संधि में क्या होता है, स्वर प्लस स्वर यानी कि वॉवल्स प्लस वॉवल्स दोनों होते हैं, जबकि व्यंजन संधि में व्यंजन के साथ व्यंजन भी हो सकता है, व्यंजन प्लस स्वर भी हो सकता है। अब देखिए यहाँ पे जैसे है पर प्लस उपकार, यहाँ पे आप पर देख रहे हो, रा के साथ आ है और उ, आ प्लस उ का मेल हो रहा है और बन रहा है आपका ओ। ये आपको मैं बाद में बताऊंगी कि संधि के तहत होता है कि आ प्लस ओ उ, सॉरी आ प्लस उ ओ किस में बनता है। तो इसी तरीके से आप देख सकते हैं, इसमें भी आ आया है, इसमें उ आया है, दोनों स्वर हैं, आ प्लस उ करके ओ बन चुका है। अब जैसे यहाँ पे पुस्तक है, का के साथ आ होता है, यहाँ आ प्लस बड़ी आ प्लस आ करके क्या हुआ है, यहाँ पे पुस्तकालय में क्या देख रहे हो आप, आ, तो आ प्लस आ करके क्या हो गया, बड़ा आ बना है। तो ये आप देखेंगे। अब उसमें होते हैं स्वर संधि में कुछ भेद होते हैं, यानी कि इनके टाइप्स होते हैं। तो कौन कौन से टाइप होते हैं? सबसे पहला आता है दीर्घ संधि। दीर्घ से नाम से ही आपको समझ में आता है कि बड़ा कुछ हो रहा है, दीर्घ का मतलब बड़ा होता है। तो इसमें क्या होता है, देखिए मैं आपको सीधे यहीं से समझाती हूँ। पहले तो आ प्लस आ, लास्ट में आप देखोगे कि बड़ा ही बन रहा है, कोई भी आएगा, चाहे छोटा आ आए, छोटा आ प्लस आ आए बनेगा बड़ा आ, चाहे बड़ा आ प्लस बड़ा आए बनेगा आ, चाहे आ प्लस आ आए बनेगा आ। आप देख रहे हो कि सब कुछ मिलके क्या बन रहा है, दीर्घ बन रहा है। सेम कंडीशन वही ई के साथ भी होगी, ई प्लस ई होगा तो ई ही बनेगा, बड़ा ई, छोटा ई बड़ा ई, सब आपको बड़ा दिख रहा है, यहाँ पे भी सब आपको बड़े दिखेंगे। सेम कंडीशन ऊ के साथ भी होगी, सब आपको बड़ा दिखेंगे। तो यही इसकी डेफिनेशन है कि जब ह्रस्व स्वर, अब इससे आपको पता चलेगा ह्रस्व क्या होते हैं, आपके छोटे वाले होते हैं और दीर्घ स्वर होते हैं आपके बड़े। ह्रस्व आपके छोटे आ, छोटी ई, छोटा ऊ या सॉरी छोटा ऊ, या ये क्या हो गया आपके ह्रस्व स्वर होते हैं। जबकि दीर्घ स्वर क्या होते हैं आपके, दीर्घ स्वर में आपका होता है कि बड़ा होगा, कैपिटल जिसे बोल सकते हैं हम, आ, बड़ी ई और बड़ा ऊ, ये हो गया आपके दीर्घ स्वर। तो आपका क्या होता है कि ह्रस्व प्लस ह्रस्व भी मिलेंगे तो भी आपका दीर्घ बनेगा, दीर्घ प्लस दीर्घ भी मिलेंगे तो भी दीर्घ बनेगा, और ह्रस्व प्लस दीर्घ बनेंगे तो भी आपका दीर्घ ही बनेगा। अल्टीमेटली आपका बनना क्या है, दीर्घ बनना है, इसलिए इसका नाम ही क्या है, दीर्घ संधि। अब इसके एग्जाम्पल कुछ हो देख लिया हमने, जैसे आ प्लस आ का देख लिया हमने, विद्या, यहाँ पे आ है और यहाँ पे छोटी आ, सॉरी आ है, आ प्लस आ है तो विद्या प्लस अर्थी हो गया आपका विद्यार्थी। वैसे ही उ प्लस उ का क्या बनेगा, बड़ा उ बनेगा। सु धन उक्ति, ये हो गया आपका सुक्ति। तो ये आपकी कौन सी संधि हो गई, दीर्घ संधि। आपको संधियों के नाम ध्यान रखने हैं क्योंकि क्वेश्चन ज़्यादातर यही पूछा जाता है कि निम्न में कौन सी संधि है। अब है कि गुण संधि। अब गुण संधि में क्या होता है, जब आ के साथ ई या फिर ई आए तो ई और ई का क्या बन जाता है, मतलब इनको मिला के बनता है ए। ये देख लिया आपने, पहली कंडीशन में ए बनता है। दूसरी कंडीशन होती है ऊ वाली, जब आ के साथ या तो ऊ आए, इसको अगर हम आ प्लस ऊ हो या फिर बड़ी ऊ भी हो तो बनता है आपका ओ। ये आपने देख लिया है। पहली कंडीशन में ई की कंडीशन में छोटा ई है चाहे बड़ा ई है, बन रहा है आपका ए। अगर ओ ऊ है, चाहे छोटा ऊ है चाहे बड़ा ऊ है, बन रहा है आपका ओ। ए और ओ, ये आपको ध्यान रखना। और अगर री आए तो आपका बनता है अर। ये आपको ध्यान रखना है कि आ के साथ भी आ सकता है और आ के साथ भी आ सकता है, दोनों चीज़ें ये भी है। यहाँ आ, इधर आ और आ, छोटी आ बड़ा आ, और इधर ई और ई कुछ भी हो सकता है। ये दोनों एक साथ हो सकते हैं, ये भी हो सकते हैं, इसके साथ ये भी हो सकता है और इसके साथ ये भी हो सकता है। इन दोनों में से कुछ भी आया बनेगा आपका ए। दूसरी कंडीशन में आपका ओ बनेगा और तीसरी कंडीशन में आपका बनेगा अर। जब री आता है तो आपका बनता है अर। अब देखिए इसके जैसे यहाँ पे डेफिनेशन लिखी है कि जब आ या आ के आगे ई या ई, उ या उ या री आते हैं तो इनके परस्पर मेल से क्या बनता है, क्रमशः ई का ए, उ और उ का ओ और री का क्या बन जाता है आपका अर बन जाता है। तो ये आपकी डेफिनेशन हो गई। अब इसके एग्जाम्पल हम कुछ देखें तो देखिए आ और ई का ए कैसा बना। अगर कहीं पे आया है महेश, महेश का आपको संधि विच्छेद करना है तो महेश का संधि विच्छेद होता है महाधन ईस। तो आप देख रहे होंगे बड़ी आ प्लस बड़ी ई, इसका क्या बना है, ए बना है आपका, ये बन गया ए। अब आ और उ का ओ बनता है, जैसे आपने करा जलोर्मी, जलोर्मी का आप संधि विच्छेद कर रहे हैं तो ये होता है जल प्लस ऊर्मी। तो यहाँ पे देखा आपने आ प्लस उ का क्या बन चुका है, ओ बन चुका है। और ऋषि सॉरी महर्षि, अर कैसे बनता है, तो अगर महर्षि देखूं मैं, यहाँ पे महर्षि लिखा हुआ है तो ये अर बन रहा है महर्षि, तो इसका जो संधि विच्छेद होता है वो होता है महाधन ऋषि। तो आ प्लस री का कर मिलके क्या बन जाएगा आपका अर, महर्षि। ये आपका हो गया आपका गुण संधि, आपने देख ली। अब उसके बाद आती है वृद्धि संधि और फिर यण संधि और फिर अयादि संधि। तो देखिए पहले वृद्धि संधि देखते हैं हम। तो वृद्धि से क्या होता है, इसमें हो जाती है बढ़ोतरी। तो बढ़ोतरी कैसी होती है कि ए का बन जाता है आई, ओ का बन जाता है औ।
मतलब ये छोटा था इससे बढ़ गया, बढ़ के इसमें एक पावर बढ़ गई, इसमें ओ आई हो गया, ओ का आपका हो गया औ, तो वृद्धि संधि हो गई। अब वृद्धि संधि कैसे होती है? जब या तो आ और आ के बाद ए या आई कुछ भी आए, होगा आपका आई, मतलब वृद्धि ही होगी, आई बनेगा। और ओ और सॉरी आप और आ कुछ भी आए उसके साथ आपका ओ या फिर आओ, दोनों से बनेगा क्या आपका आओ। तो आपको ये ध्यान रखना कि वृद्धि होगी। देखिए यहाँ पे देखेंगे आप, आ प्लस ए का क्या हो रहा है आई, आ प्लस ए आई का क्या हो रहा है आई, आ प्लस ए सब जगह देखेंगे आप आई आ रहा है, यहाँ पे आपको आओ दिख रहा है, तो वृद्धि हो जा रही है। अब इसके एग्जाम्पल आप देख लेंगे तो आपकी अंडरस्टैंडिंग थोड़ा बढ़ जाएगी और एग्जाम में हमारे दिमाग में एकदम से क्लिक ये कर जाता है। अब देखिए परमोसद, परमोसद, तो इसका संधि विच्छेद होता है परम धन औसत। तो परम धन औसत, यहाँ पे आ है, यहाँ पे औ है, और दोनों को मिला के क्या बना, औ ही बना। चाहे मैंने बताया आपको कि ओ हो या औ हो, मिलेगा आपका औ ही लास्ट में आपको वृद्धि। जैसे दीर्घ संधि में हमेशा दीर्घ स्वर मिल रहा था, यहाँ पे भी आपको अ ही मिलेगा और औ ही मिलेगा, चाहे कुछ भी हो। अब जैसे महेश्वर्य है, अय है यहाँ पे महेश्वर्य, तो इसका होता है संधि विच्छेद महाधन ऐश्वर्य। तो आ प्लस ए का क्या हो रहा है आपका, अय हो रहा है। अब आपका वृद्धि संधि भी हो गया। अब आता है यण संधि। यण संधि में क्या होता है, ई का या, उ का वा, री का रा, और री यहाँ पे लिखा नहीं है, और री का ला हो जाता है। तो देखिए अब यहाँ पे हम देख सकते हैं, अगर आ के बाद या ई के बाद, ई के बाद आप देख रहे हो, ई के बाद आ रहा है आ या आ कुछ भी आए, यानी ई है चाहे ई है, आपको आ आ कुछ भी आए, इसका बनेगा आपका, दोनों ई का क्या बनता है या, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद है ऊ का वा बनता है, यहाँ पे एग्जाम्पल्स नहीं है, चलो मैं आपको बता दूंगी, यहाँ पे एग्जाम्पल दिए हुए हैं। ऊ का आपका वा बनता है, ऊ या ऊ कुछ भी हो उसका वा बनता है, री या री, री का आपका रा बनता है और री का आपका ला बनता है। तो अब अगर यहाँ पे देखेंगे आप ई और आ का या, अगर एक आपके पास दे रखा है यद्यपि, यद्यपि, और इसको आप संधि विच्छेद अगर हम करें तो यदि धन अपि, तो ई का आप देखोगे यहाँ पे ई है, ई और आ का यहाँ पे द्या है, ये द्या है, ये एक्चुअली दा प्लस या ही होता है, द्या ऐसे लिखा जाता है, तो यद्यपि ये या बन चुका है। अब अगर यहाँ पे देखें देवी धन आगम, आगम या आगमन, देवी धन आगम, तो यहाँ पे ई दिख रहा है आपको और ये आ दिख रहा है, तो इसका या बनेगा, तो देव्या, यहाँ पे देख रहे हो आप देव्यागम, तो ये हो गया ई प्लस आ का या बन चुका है। अब आता है आपका अयादि संधि। अब अयादि संधि में क्या होता है, इसमें होता है कि ए का बनता है आई, आई का बनता है आय, ओ का बनता है आपका आओ, और आओ का बन जाता है आपका आओ। अब देखिए अगर कहीं पे आया है ए या आई कुछ भी आया, उसके बाद कोई भी स्वर आया इन दोनों के अतिरिक्त, आ आए कुछ भी आए तो उसका क्या बन जाएगा आई। आई आया है उसके अलावा कोई भी स्वर आया तो उसका आई का क्या बन जाएगा आय बन जाएगा। ओ का आओ बन जाता है और आओ का आओ बन जाता है। अब देखिए यहाँ पे देखिए जैसे गायक है तो गायक का जो संधि विच्छेद होता है वो गे प्लस अक होता है। तो यहाँ पे देखेंगे आप आई था, आई का क्या बन चुका है आय, तो गायक का क्या हो गया। आप इन्हीं शब्दों को भी याद रख लेंगे तो भी इनमें से कुछ एग्जाम में वैसे ही फंस जाते हैं। जैसे गायक वगैरह शब्द है, ये कॉमन शब्द है जो कि एग्जाम में आते हैं। अब जैसे आप आओ और ई देख सकते हैं तो नाविक हो जाता है, नाविक होता है 9 धन 1। अब आपके यहाँ पे स्वर संधियाँ तो हो चुकी है, अब बचता है आपका व्यंजन संधि। तो व्यंजन संधि में होता क्या है कि या तो व्यंजन के बाद कोई या तो स्वर आएगा या फिर व्यंजन आएगा और दोनों में कुछ विकार उत्पन्न होगा, यानी कि चेंज उत्पन्न होगा। जबकि स्वर संधि में केवल स्वर और स्वरों के बीच ही होता है। व्यंजन संधि में व्यंजन के साथ व्यंजन भी हो सकता है और स्वर भी हो सकता है। अब जैसे जगत प्लस नाथ, तो ता का आपका ना बन जाता जगन्नाथ, या आपका व्यंजन संधि हो गया। सतधन चरित्र, तो यहाँ पे ता का आपका चा बन चुका है, तो ये आपकी व्यंजन संधि के उदाहरण हो गए। उसके बाद है विसर्ग संधि। तो विसर्ग संधि में विसर्ग के बाद, विसर्ग ये होता है आपका, विसर्ग के बाद या तो आपका कोई स्वर आएगा या फिर कोई व्यंजन आएगा, तो विसर्ग में परिवर्तन होता है। इनके कोई ऐसे, इनके अगर देखा जाए तो बहुत ज़्यादा फिर डिटेल में हो जाएगा, बट जो आपके पास एग्जाम में वैसे पूछा जाता है वो इन्हीं संधियों में से पूछा जाता है जो स्वर संधि के भेद हैं। आप इसको बस थोड़ा बहुत नॉलेज के लिए रख सकते हैं विसर्ग संधि में। अब जैसे नि प्लस छल, तो विसर्ग का आपका शा बन जाता है, निश्चल हो जाता है। जैसे बहि प्लस मुख, तो बहिर्मुख विसर्ग का आपका रा बन चुका है, ऊपर लग चुका है वो। तो यहाँ पे आपके सारे संधि वाले जो चीज़ें थी, संधि से रिलेटेड इंपॉर्टेंट चीज़ें थी, वो सब कुछ हो चुकी हैं। और फिर आप मिलेंगे अगली क्लास में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, good luck for your exam.